अब हम चैप्टर 9 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। ये चैप्टर के अंदर से भी बोर्ड आपको 2 मार्क्स के क्वेश्चन पूछ लेती है। अब इसके कुछ क्वेश्चंस को देखें तो state the reason for the destruction of wild life. Wild life की बर्बादी का रीजन आपको बताना है, ये सवाल आपसे बोर्ड अभी पूछ रही है। कुछ आंसर देखते हैं। The wild animals are in danger because of human activity in the forest. Human activity जो फॉरेस्ट के अंदर हो रही है उसकी वजह से वाइल्ड लाइफ बर्बाद हो रहा है। The destruction of forest is the most responsible reason for the wild life extinction. Wild life खत्म हो जाने का एक मेन कारण है कि जंगल भी बर्बाद हो रहा है। जब आपका घर बर्बाद होगा तो आप भी बर्बाद होगे। जानवरों का घर है जंगल, अगर हम जंगल को बर्बाद करेंगे तो जानवर भी बर्बाद होंगे। Hunting of animal for their hair, skin, bones and nails. जानवरों के बाल, स्किन, बोन्स और नेल्स के लिए उनका हंट किया जाता है, उनका शिकार किया जाता है, जिसकी वजह से वो खतरे में है। Many animals have become extinct because they are killed to obtain organic medicine. कुछ जानवरों को मारा जाता है, क्यों? ताकि उनसे ऑर्गेनिक मेडिसिन ऑब्टेन किया जाए, इसीलिए भी वो खतरे में है। Forest fire kill many animals. जंगल के अंदर जो ला जंगल के अंदर जो आग लग जाती है उससे भी जानवर खतरे में आ चुके हैं। तो ये कुछ रीजंस थे, काफी इजी हैं, आपको याद रह जाएँगे। अब आपका एक सवाल है यहाँ पे, explain the type of forest according to administration. Administration के ऊपर से आपको फॉरेस्ट को डिवाइड करना है या उनके टाइप बताने हैं। तीन पार्ट में डिवाइड है, reserve forest, protected forest and unclassified forest. तीन ही मार्क्स का क्वेश्चन है, बट ये आपको लिखना पड़ेगा। This forest are under the control of government. जो फॉरेस्ट गवर्नमेंट के कंट्रोल में होगी आप उसको रिजर्व फॉरेस्ट बोलोगे। There is a restriction on cutting tree, collection of wood और रेस्ट्रिक्शन ऑन ग्रेजिंग। घास वगैरह चराने पे, लकड़ी इकट्ठा करने में या पेड़ काटने पे जिस भी फॉरेस्ट के अंदर बैन है उस फॉरेस्ट को आप रिजर्व फॉरेस्ट बोलोगे। Protected forest, this forest are maintain by government. इस फॉरेस्ट को गवर्नमेंट मेंटेन करती है, याद रखना, ये कंफ्यूज मत होना। रिजर्व फॉरेस्ट को गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट को गवर्नमेंट सिर्फ और सिर्फ मेंटेन करती है। ये डिफरेंस है दोनों के बीच का। Local people are permitted to collect the wood and to graze their animals without causing any harm to the trees. जंगल को बिना नुकसान पहुंचाए हुए लोकल पीपल यहाँ पे वुड इकट्ठा कर सकते हैं, अपने जानवरों को चरा सकते हैं, ये छूट मिलती है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के अंदर। अब लास्ट वाला है unclassified forest. This forest are not classified. ये फॉरेस्ट क्लासिफाइड नहीं है। There is no restriction on tree cutting और एनिमल ग्रेजिंग। यहाँ पे कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है, जिसको मन करे वो घास चरवाए, जिसको मन करे वो पेड़ काट के ले जाए। तो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर से आपने टाइप ऑफ फॉरेस्ट को डिवाइड कर दिया। अब ये जो सवाल है what are the effect of deforestation, इसके आंसर को जानते हैं। The quantity of carbon dioxide increase in the atmosphere.
अगर आप जंगल को काट देंगे तो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड फैल जा रहा है, हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड फैल जा रहा है, जो नुकसानदायक है हम इंसानों के लिए। इंक्रीज इन ग्लोबल वार्मिंग, पेड़ों काटने से, जंगल खत्म करने से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। The problem of soil erosion increase in lesser forest area. आप जंगल काटोगे तो आपको पता होना चाहिए कि ये पेड़ का रूट है वो इस तरीके से होता है। ये जो ड्राइंग मैंने बनाया है ये बहुत महँगी ड्राइंग है, आपको समझ में नहीं आएगी। ये जो रूट होते हैं वो सॉइल को पकड़ के रखते हैं। अगर आप जंगल को काट दोगे तो वहां की जो मट्टी है वो ढीली हो जाएगी और एक जगह से दूसरे जगह जाने लगेगी। उससे क्या प्रॉब्लम होगी? सॉइल इरोजन की प्रॉब्लम क्रिएट होगी। Wildlife extinction due to deforestation, मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था कि आप जंगल काट दोगे तो जानवर कहाँ रहेंगे। जंगल काटने से वाइल्ड लाइफ भी खत्म हो रहा है। Desertification has increase in some part of the country. अगर आप जंगल काटना शुरू कर दोगे तो वो एरिया जो होगा वो रेगिस्तान में कन्वर्ट हो जाएगा। इतना बड़ा नुकसान होता है हमको जंगल काटने से। तो यहाँ पे आपका ये भी आंसर हो गया पूरा। अब आपको एक सवाल पूछेगा, state the remedies for forest conservation. जंगल को बचाने के लिए आप क्या करोगे? Reduce the usage of wood. अगर आप लकड़ी का यूज कम कर दोगे तो कोई पेड़ नहीं काटेगा। Try to ban cutting tree, जो पेड़ काटा जा रहा है उनके ऊपर बैन लगा दो। Eco tourism should not damage forest. जो इंसान जंगल में घूमने जाते हैं उनको बोला जाता है इको टूरिस्ट। ऐसे जो घूमने वाले लोग हैं वो जंगल को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अगर जंगल को नुकसान पहुंचाएंगे तो उनको शेर के आगे डाल देंगे। Spread awareness to conserve forest among local people. जो जंगल के आसपास के पीपल हैं उनके अंदर हमको अवेयरनेस क्रिएट करनी होगी कि हमको जंगल को बचाना है। Learn to conserve forest in school and colleges. हमको स्कूल और कॉलेज में समझाना चाहिए, सिखाना चाहिए कि हमको जंगल को बचाना है। बट हमको क्या सिखाया जाता है, कल होमवर्क नहीं करके आए तो मुर्गा बना देंगे। Make a proper system to control forest fire. Forest fire से जंगल बर्बाद होता है तो फॉरेस्ट फायर के ऊपर प्रॉपर प्लानिंग करो कि जब फॉरेस्ट फायर होगी तब हम जंगल को कैसे बचाएंगे। तो ये सारे स्टेप से आप जंगल को बचा सकते हो। अब यहाँ पे एक बहुत डेंजर सी बात बोल दी गई है, a time has come for us to think about the wildlife which are on the verge of extinction. कुछ जान, जंगली जानवर है जो खत्म होने पे आ रहे हैं। अब हमारा समय आ चुका है कि हमको उनको बचाने के लिए कुछ सोचना पड़ेगा। Tiger were found in entire India in the last century. Last century में हमारे पूरे जंगलों के अंदर टाइगर्स देखने को मिलते थे, बट आज के समय today the tiger is found only in MP और वेस्ट बंगाल के अंदर ही देखने को मिलते हैं। Panther is almost extinct from the forest of India. हमारे जंगलों से पैंथर खत्म हो रहे हैं। Cheetah is also becoming extinct in India. चीता भी हमारे जंगलों से खत्म होते जा रहे हैं। Duck and owl are on the verge of extinction.
आप यहाँ पे सोचे उल्लू भी खत्म हो रहे हैं हमारे देश से, बतख भी खत्म हो रहे हैं, कितनी बुरी बात है ये हमारे लिए। Alligator of fresh water are on the verge of extinction. Alligators जो फ्रेश वाटर में रहते हैं वो भी खत्म हो रहे हैं। Time has come for us to think about it seriously. अब हमें बहुत सीरियसली इन सारी चीजों के बारे में सोचना पड़ेगा। तो ये हो गया आपका आंसर पूरा। अब यहाँ पे एक सवाल है कि what is mean by sanctuary, इसका आंसर जानते हैं। Sanctuaries are those protected area where a provision, provision मतलब rule, where a rule is made to protect and conserve those wildlife animals which are facing the danger of extinction. Sanctuary उस एरिया को बोलते हैं जहाँ पे कोई जानवर है वो खतरे में है, वो खत्म होने वाला है, उसको बचाने के लिए उस एरिया को प्रोटेक्ट कर दिया जाता है, तो उस एरिया को बोलेंगे हम सेंचुरी। सपोज टाइगर है, टाइगर उस जंगल के अंदर खतरे में है, तो उस जंगल में टाइगर को बचाने के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा दिए जाएँगे, तो उसी एरिया को हम बोलेंगे, उस जंगल को हम बोलेंगे sanctuary. The state government can establish a sanctuary for the protection of special sub species. मैंने बोला ना किसी भी एक स्पीसीज या एक प्रजाति को, जैसे बोल दूं को टाइगर को बचाने के लिए एक जंगल को प्रोटेक्टेड जोन में ला दिया गया, तो आप उसको क्या बोलोगे, सेंचुरी। और ये बनाता कौन है, स्टेट गवर्नमेंट बनाती है। Human activity can be carried out there within the certain limit. Human activity होगी बट एक सर्टेन लिमिट में होगी। After getting permission from the authority, grazing can be practice practised for the domestic animals. Domestic animal के लिए आप वहां पे घास चरवा सकते हो, बट उसके लिए आपको चाहिए होगी परमिशन। तो ये जो सारी रूल्स एंड रेगुलेशंस लग जाएगी, ऐसे जंगल को बोला जाएगा सेंचुरी। क्या याद रखना है कि किसी सब स्पीसीज को बचाने के लिए जंगल के अंदर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा दिए जाते हैं, उस एरिया को हम बोलेंगे सेंचुरी। तो यहाँ पे आपका सेंचुरी का आंसर भी हो गया पूरा। अब आगे एक सवाल है कि what are national park. National park क्या होते हैं? The area reserve for the protection of natural vegetation, wild life, spot of natural beauty and places of national importance are called national park. अगर आपको सीधी सी भाषा में समझाऊं तो जंगल खतरे में है, जंगली जानवर खतरे में है, उस जंगल की सुंदरता खतरे में है। अगर ये सारी चीजें खतरे में हैं तो उस जंगल को नेशनल पार्क के जोन में डाला जाता है। अब यहाँ पे कुछ रूल्स लगेगा। In comparison with sanctuary it is more of a protected zone. Sanctuary के मुकाबले ये कुछ ज्यादा ही रेस्ट्रिक्शन वाली जगह हो जाती है। More than one ecosystem is included here. एक से ज्यादा की एक से ज्यादा चीजों के ऊपर ध्यान दिया जाता है नेशनल पार्क के अंदर। जैसे यहाँ पे आप देख ही रहे हो कि नेचुरल वेजिटेशन है, वाइल्ड लाइफ है और नेचुरल ब्यूटी है जंगल की, तो ये एक से ज्यादा चीजें हैं। वही लिखा हुआ है यहाँ पे कि more than one ecosystem is included here, एक से ज्यादा चीजों के ऊपर ध्यान रखा जाता है। Grazing the domestic animal is prohibited, यहाँ पे घास वास चरवाना सब बंद होता है। The movement of tourism are restricted here, यहाँ पे अ, जो टूरिस्ट है उनका मूवमेंट भी बंद कर दिया जाता है। अब अगर आपको सेंचुरी और नेशनल पार्क को डिफ्रेंशिएट करना है तो सेंचुरी के अंदर घूमने जा सकते हो, परमिशन के परमिशन के साथ आप गाय भैंस बकरी चरा सकते हो, यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर जानवर को बचाने की ट्राई की जा रही होती है, तो ऐसे जगह को हम बोल देंगे सेंचुरी। अब नेशनल पार्क को समझना है तो जंगल खतरे में है, जानवर खतरे में है, वो जंगल की ब्यूटी खतरे में है। अगर ऐसा एरिया है तो उसको हम नेशनल पार्क के अंदर डालेंगे। अब रूल्स भी कुछ अलग हैं, आप सेंचुरी में घास चरवा सकते हो, नेशनल पार्क में घास नहीं चरवा सकते। आप सेंचुरी में घूमने जा सकते हो, आप नेशनल पार्क के अंदर घूमने नहीं जा सकते हो। तो इस तरीके से आप डिफ्रेंशिएट करके दोनों के डिफरेंस को समझना और याद रखना। अब एक और चीज यहाँ पे आ गई है कि what is mean by bio reserve. Bio reserve क्या होता है इसको जानते हैं। The bio reserve zone is formed according to international norms. Norms का मतलब होता है रूल्स। जो बायो रिजर्व्स है वो इंटरनेशनल रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म किया जाता है, बनाया जाता है। It main purpose to protect the physical and culture diversity of any region. किसी भी रीजन का फिजिकल और कल्चर डाइवर्सिटी को बचाने के लिए बायो रिजर्व को बनाया जाता है। आगे पढ़ते हैं तो और समझ में आएगा। Vegetation, insects, animals, land and lifestyle of people also protected. अब बायोजोन कहाँ बनाया जाता होगा? जहां पे जंगल खतरे में है, इंसेक्ट्स खतरे में है, जानवर खतरे में है, यहाँ तक कि जंगल की जमीन भी खतरे में है और वहां पे रहने वाले आदिवासी लोग भी खतरे में हैं। मतलब कि वो पूरा एरिया पूरी तरीके से खतरे में है। इंसान हो, जानवर हो, इंसेक्ट्स हो, लैंड हो, फॉरेस्ट हो, सब कुछ खतरे में आ जाएगा। तो ऐसे जगह को बायो रिजर्व के अंदर कन्वर्ट करना पड़ता है। Facility are provided here for the research and training of biodiversity. Bio reserve की बायोडाइवर्सिटी के लिए रिसर्च और ट्रेनिंग के लिए इंसानों को वहां भेजा जाता है कि ये जानना होता है कि यहाँ पे ये सारी चीजें खतरे में क्यों आ गई, उसके लिए रिसर्च करना पड़ेगा और उन चीजों को ठीक करने के लिए लोगों को ट्रेनिंग देना पड़ेगा। तो इसीलिए वहां पे रिसर्च और ट्रेनिंग की एक्टिविटी को अलाउ किया जाता है। All external human movements are restricted. यहाँ पे कोई बाहरी इंसान, हम जैसे लोग बायो जोन में नहीं जा सकते, वहां पे सिर्फ रिसर्च और ट्रेनिंग करने वाले लोग ही जा सकते हैं। जो यहाँ पे प्रजाति होती है, जो आदिवासी लोग रहते हैं, वो हमसे फैमिलियर नहीं होते हैं। बहुत ज़्यादा चांस होता है कि हम इनके एरिया में जाएंगे तो वो हम पे अटैक करके हमको मार देंगे, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि हम उनको मारने आए हैं। इसीलिए बायो रिजर्व में कोई नहीं इंसान जाना चाहता है। अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे एक सवाल है, उसको देख लेते हैं। Describe the elephant conservation project. हमको एलिफेंट कंजर्वेशन प्रोजेक्ट के बारे में बताना है। This project was started in 1992। Elephant को बचाने के लिए प्रोजेक्ट कब चालू किया गया था? 1992 में। Objective to provide elephant protection. Objective क्या था कि एलिफेंट को प्रोटेक्ट करना है। Today there are 26 protection zone for elephant in India. India के अंदर आज टोटल 26 एरिया है या 26 जोन है जहां पे एलिफेंट को बचाया जा रहा है। अगर सिंपल सी भाषा में समझाऊं तो ऐसे 26 जंगल है जहां पे एलिफेंट को बचाने के लिए काम चालू है।
There has been an increase in the number of elephants after implementation of this project. इस प्रोजेक्ट के बाद से हमारे देश में एलिफेंट्स के नंबर बढ़ने लगे, क्योंकि हम उनको बचाने के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं और वो बच भी रहे हैं। तो यहाँ पे एलिफेंट वाला प्रोजेक्ट वाला आंसर हो जाता है पूरा। अब ये लास्ट सवाल है, हमको टाइगर को बचाना है। टाइगर को बचाने के लिए कुछ आंसर जानना होगा। There were more than 40,000 tigers, कितने हैं? 40,000 tiger in India at the beginning of twenty century. Twenty century में हमारे ट्वेंटी सेंचुरी के बिगिनिंग में हमारे देश में चालीस हजार टाइगर थे। Due to illegal hunting and deforestation tiger was in danger. Illegal hunting की वजह से, जंगल को खत्म करने की वजह से टाइगर खतरे में आ गए। To save tiger the government of India started the tiger project. Tiger को बचाने के लिए इंडिया में टाइगर प्रोजेक्ट लाया गया। एक था टाइगर, सलमान खान वाला नहीं, टाइगर प्रोजेक्ट, रियल टाइगर को बचाने के लिए। According to this project, serious steps have been taken at the national level to protect tigers. Tiger को बचाने के लिए कुछ सीरियस स्टेप लिए गए हैं। अगर आपको इनको डिटेल में जानना होगा तो आंसर बहुत बड़ा हो जाएगा। In 1971 save the tiger project was started. कब चालू किया गया था? 1971 में। तो इतना ही आंसर आपको इसके अंदर लिखना होगा तो भी आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो इस चैप्टर के अंदर मैंने आपको सारी चीजें समझा दी। अभी भी आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करना, जिस भी टॉपिक के अंदर डाउट है उस टॉपिक को कमेंट करना, मैं आपको इजीली उसको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा।